हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कुमार आप सबका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। तो आज हम लोग लेके आए हैं फोर्थ सेक्शन तक हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया था The Nazims of Hitler में, तो जो कि class 9th का हिस्ट्री है, चैप्टर थर्ड। तो आज हम लोग इसके आखिरी सेक्शन पर आ गए हैं जो कि है आपका ordinary people and the crimes against humanity. ठीक है, अब देखिए ये सेक्शन स्टार्ट किससे होता है, तो how did the common people react to Nazism. अब कॉमन पीपल जो थे वो नाजिम नाजिम्स लोगों से किस तरह से रिएक्ट किए। ठीक है, तो जैसा कि है कि कुछ आइडियोलॉजीज जो होते हैं जिसको कुछ लोग सपोर्ट करते हैं, कुछ लोग अगेंस्ट होते हैं, ठीक यहाँ भी Germany की सोसाइटी में भी ऐसे ही था। तो देखिए जो ये क्वेश्चन, अब इसके आंसर्स लगाते चलते हैं। ऑलरेडी फ्लैश हो रही होगी, जो क्वेश्चन ऑलरेडी है तो उसमें क्या करना है, जो हाईलाइटिंग है वही आपको लिखना है। तो पहला पॉइंट आप क्या लिखेगा, many saw the world through the Nazis eye and spoke their mind in the Nazis language. बहुत सारे लोग जो थे वो नाजीज जिस तरह से देखते थे सोसाइटी को, थिंग्स को, वैसे ही देखते थे, वैसे ही बोलते थे और उसी तरह की लैंग्वेज का इस्तेमाल भी करते थे। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट में आप लिखिएगा, दो लाइन स्किप करके, they genuinely believed Nazism would bring prosperity and improve general wellbeings. ठीक है, ज़्यादातर कॉमन पीपल का यही मानना था कि सिर्फ नाजी ही सोसाइटी को इम्प्रूव कर सकते हैं और उनकी लाइफ को बेटर कर सकते हैं, प्रोस्पेरिटीज़ ला सकते हैं। प्रोस्पेरिटीज़ का मतलब क्या होता है, खुशहाली, वही ला सकते हैं, दूसरा कोई नहीं ला सकता है। थर्ड पॉइंट देखिए, but not every Germans was Nazi. लेकिन ऐसा भी हम लोग नहीं कह सकते हैं कि Germany की सोसाइटी में सारे लोग नाजी के ही फॉलोअर थे, ऐसा नहीं था। Many organized active resistance to the Nazis, braving police repressions and death. बहुत सारे लोगों ने ऑर्गेनाइज किया नाजिम के अगेंस्ट, ठीक है, और उनको मारा पीटा भी किया, डेथ भी हो गई बहुत सारे लोगों का। The large majority of German however were passive onlookers. ज़्यादातर जो थे, लार्ज नंबर ऑफ जर्मन्स जो थे वो ऑनलुकर की तरह थे। ऑनलुकर्स का मतलब समझ रहे हो, सिर्फ देखने के लिए, कुछ भी हो रहा है बस चुपचाप देख रहे हैं, उसकी पिटाई हो रही है उसको चुपचाप, गैस चैम्बर में ले जा रहे हैं उसको चुपचाप, जो भी हो रहा है वो चुपचाप बस देखने वाले दर्शक। ऑनलुकर्स का मतलब होता है दर्शक, एक ऑडियंस दर्शक के तौर पर बस वो सोसाइटी में क्या क्या हो रहा है देख रहे थे। तो लार्ज नंबर था इसका, ठीक है। उसमें ही हमारे एक पोएट हैं पास्टर न्यूमोलर, उन्होंने एक पंक्ति के थ्रू बहुत अच्छे से समझाया है कि नाजी के बहुत सारे पॉप, जो बिग पॉपुलेशन था, मेजॉरिटी पॉपुलेशन था, वो कैसा था। देखिए इसको कविता की तरह बताया। First they came to communist, well I was not communist so I said nothing. पहले वो किस तरह से आए, कम्युनिस्ट बन गए, लेकिन मैं क्या था, कम्युनिस्ट नहीं था, दैट्स वाई मैंने कुछ नहीं किया। Then they came the social democrats, well I was not social democrats so I did nothing. उसके बाद वो क्या बन के आए, सोशल डेमोक्रेट्स, लेकिन मैं सोशल डेमोक्रेट्स नहीं था, दैट्स वाई मैंने कुछ नहीं किया।
Then they came for a trade unionist but I was not trade unionist. उसके बाद क्या बन के आए, वो ट्रेड यूनियनिस्ट बन के आए। ट्रेड यूनियनिस्ट का मतलब जो ट्रेडिंग करने के लिए जिस यूनियन को बनाया गया था उस यूनियन के थ्रू वो आए, यूनियन में आपको शामिल करने के लिए। लेकिन मैं जो था वो ट्रेड यूनियनिस्ट का पार्ट नहीं था, इसलिए मैंने कुछ नहीं किया। नेक्स्ट आइए, and then they came to Jews but I was not Jews so I did little. उसके बाद वो क्या, किसको लेने के आए, जूइस को लेने के लिए आए, मारने पीटने, गैस चैम्बर भेजने। लेकिन मैंने थोड़ा बहुत किया क्योंकि उनके बहुत सारे पड़ोसी वगैरह जो होंगे वो ज्यूस होंगे, उनकी वो हेल्प कर रहे थे, ठीक है। तो इस वजह से लिखा है सो आई डिड लिटल। अब लास्ट सेंटेंस देखिए, then when they came to me for me there was no one left who could stand up for me. उसके बाद वो जब मेरे लिए, हमको लेने के लिए आए तो मेरी जो, मेरी हेल्प करने के लिए वहाँ कोई नहीं था। भाई उसको ले गया, उसको ले गया, उसको ले गया, बचा मेरे हेल्प करने के लिए कौन बचा? आप किसी के हेल्प जब तक नहीं करते हो तब तक आपकी हेल्प कौन करेगा? तो आप भी सिंगल, आप भी गए, ठीक है। चलिए अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट पैराग्राफ पे। तो वहाँ क्वेश्चन से स्टार्ट होता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, हाईलाइट कर लीजिए, मार्क कर लीजिए। Who wrote the book Third Reich of Dreams, किसने लिखा था थर्ड रीक ऑफ ड्रीम्स और इस बुक में किस चीज़ को डिस्क्राइब किया गया। क्वेश्चन ऑलरेडी यहाँ पर फ्लैश हो रही होगी, आप देख सकते हो। तो चलिए, अब ये लिखा था किसने, चार्लेट बर्नेट ने, ठीक है। अब चार्लेट बर्नेट जो थे उन्होंने अपनी एक डायरी पब्लिश की जिसके थ्रू उन्होंने बताया कि Germany में किस तरह की हालातें थी। उस बुक को क्या बोला गया है, थर्ड रीक ऑफ ड्रीम्स। उसने उस, उस इस बुक में उन्होंने क्या बताया वो भी देख लो। She describe how the Jews themselves began the believing in the Nazis stereotypes about them. इस बुक में उन्होंने बताया है, वो रियलाइज़ करती हैं कि किस तरह से जो ज्यूज लोग थे उनकी लाइफ थी, किस तरह से उनको स्टीरियोटाइप के तौर पर ट्रीट किया जाता था, ठीक है। देखिए, they dreamed of their hooked nosed, ठीक है। इतना ज़्यादा परेशान, इतना ज़्यादा किया गया कि उनको लग रहा था कि उनके नोज़ जो हैं वो हुक्ड टाइप के हैं, ब्लैक हेयर हैं, आइज़ हैं, ठीक है। Jews looks, the body movement, ठीक है, उनकी जो बॉडी मूवमेंट है वो बहुत बाकी लोगों से बिल्कुल डिफरेंट है, एकदम अलग है वो सोसाइटी में, ठीक है। ऐसा ड्रीम्स आ रहा था। The stereotypical image published in the Nazi press haunted the Jews. इस तरह की इमेज जो नाक आप पेज नंबर देख सकते हैं, पेज नंबर 69 पे, यानी कि 4.2 जो आर्ट ऑफ प्रोपेगेंडा में एक इमेज दिया है, उस इमेज को देखिए, वहाँ पर दिखाया गया है उस तरह के मैन को, ठीक है। तो वो उनके सपनों में आ रहा था। बहुत सारे ज्यूस लोगों की लास्टली डेथ हो गई या गैस चैम्बर में भेज करके उनको मार दिया गया, ठीक है। तो ये इस बुक में पूरा का पूरा डिस्क्रिप्शन दिया गया। अब आते हैं आखिरी सेक्शन जो कि है 5.1, यानी कि नॉलेज अबाउट holocaust. अच्छा, तो सबसे पहले आप समझिए कि holocaust होता क्या है। तो holocaust में लिखेगा it meant taking people to the gas chamber, people को गैस चैम्बर की तरफ ले जाना, उसको हम लोग holocaust कहते हैं। अब इस पूरे पैराग्राफ में क्या बताया गया है, इस पूरे पैराग्राफ में हमें डिफरेंट इंफॉर्मेशन के बारे में कहाँ से नॉलेज मिलती है इसके बारे में बताता है। इट मीन्स बहुत सारे डायरीज होंगे, बहुत सारे मीडियाज क्लिप्स होंगे, बहुत सारे वीडियोस होंगे, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स होंगे, ठीक है, जिसके थ्रू Germany में क्या-क्या हो रहा था इसके बारे में लोगों को पता चले, ठीक है, किस तरह की सोसाइटी यहाँ थी, किस तरह से नाजी ने जो किलिंग ऑपरेशन था वो ऑल ओवर Germany चलाया, जिसको हम लोग holocaust के नाम से जान रहे हैं, ठीक है। और इसी तरह से नाजी लीडरशिप जो है वो किस तरह से फंक्शन कर रही थी, सोसाइटी को किस तरह से डिस्ट्रॉय किया। अच्छा, ये सब पता कब चला? तो last year of the world war, यानी कि 1945 में एक्चुअल में 1944, 1945 में एक्चुअल में लोगों को पता चलने लगा कि Germany के अंदर क्या हो रहा है। उससे पहले लोगों को पता ही नहीं चला, होल वर्ल्ड जो थी वो उससे अनअवेयर थी, ठीक है। चलिए, और आखिरी में आपको इसी चैप्टर में आपको मिलता है कि ढेर सारे वार्निंग्स, वॉच साइलेंस वगैरह ये सारे के सारे बने हुए मिले, और पूरी नाजी जो जर्मन सोसाइटी थी उसमें लोगों के साथ किस तरह से मिसबिहेव किया गया, उनकी लाइफ कैसे वर्स्ट बनाई गई, इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है। सो दैट्स ऑल, ये आपका चैप्टर यहाँ पर ख़त्म होता है। तो अब हम लोग आते हैं क्विक रिव्यू पर। देख सकते हैं, लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए क्विक रिव्यू में आइए। तो इस पूरे चैप्टर की शुरुआत बताया गया एक छोटे से बच्चे Helmuth की स्टोरी से। वो स्टोरी जो है वो चलती रहती है, उसके फादर ने अपने आप को मार लिया है, वो मर जाते हैं, ठीक है, और इनको लगता है कि Helmuth को लगता है उसकी मदर ने की, तो इस वजह से मदर के हाथों से आने वाले नौ सालों तक वो कुछ नहीं खाता है। देन आपको दिया एक्सिस पावर क्या है, एलिट पावर क्या है, उनके बारे में। उसके बाद आपको दिया Genocidal, यानी कि लार्ज स्केल में जो मर्डर्ड होती है, आपका एक डाटा भी दिया है, उसको हम लोग Genocidal बोलते हैं। उसके बाद आया हमारा Weimar Republic. Weimar Republic में हम लोगों ने क्या देखा कि Germany में जो डेमोक्रेसी स्टैब्लिश्ड हुई तो वो Weimar Republic के थ्रू हुई, जिसमें क्या किया गया कि जो कैसर विलियम सेकंड था उसको अपने पद से हटा दिया गया, कॉन्स्टिट्यूशन वहाँ बहाल किया गया। अब Weimar Republic जाके साइन करके क्या आती है, Treaty of Versailles, जो कि बहुत ही हार्श और ह्यूमिलेटिंग ट्रीटी थी, जिसके कारण Germany के मैक्सिमम लोग जो थे वो इससे बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे, ठीक है। Weimar Republic पर विश्वास उनका धीरे धीरे उठने लगा था। 1.1 में हमको क्या पढ़ना है, the effect of war. War का इफेक्ट क्या पड़ा? वॉर का इफेक्ट ये पड़ा कि after the first world war, ठीक है, Treaty of Versailles में साइन किया गया कि आप मिलिट्री नहीं रख सकते हो, तो जो भी लोग मिलिट्री और आर्मी ऑफिसर थे वो सिविलियंस में चेंज हो गए। जितने भी एग्रेसिव और उस तरह के पीपल्स की नीड थी वो बिल्कुल नहीं रही, ठीक है। लेकिन फिर भी बहुत सारे लोग जो हैं वो Weimar Republic को अभी भी सपोर्ट कर रहे थे, जिनको क्या बोला गया, नवंबर क्रिमिनल्स। 1.2 में है आपको इकोनॉमिक क्राइसिस, अब Weimar Republic जब हर जगह से कंपनसेशन सिक्स बिलियन यूरोज जो कंपनसेशन था वो दे रहा था, हर तरह से दे रहा था, तो इकोनॉमिक क्राइसिस तो आनी ही थी। यहाँ इकोनॉमिक क्राइसिस आती है, उससे बचने के लिए ये क्या करता है कि जो प्रिंट है, नोट्स की जो प्रिंटिंग है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर देता है, चारों तरफ फैला देता है, जिसके कारण मार्क की जो वैल्यू थी वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। यानी कि मार्क क्या है, Germany की करेंसी है, ठीक है। अब ये जब करेंसी ख़त्म हो जाती है, मार्क की वैल्यू जब ख़त्म हो जाती है, तब क्या होता है, एक रिसेशन का दौर आता है, जिसके थ्रू डोएस प्लान के थ्रू अमेरिका इसकी हेल्प करनी आती है, लेकिन अमेरिका भी हेल्प नहीं कर पाती है क्योंकि वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज जो था वो डिस्ट्रॉय हो जाता है। इकोनॉमिक क्राइसिस से बचाने के लिए Germany को कौन आते, आगे आता है, आर्टिकल 48 लेकर के प्रेसिडेंट आगे आते हैं, लेकिन वो भी इसको बहुत लंबे समय तक नहीं बचा पाते हैं, ठीक है। उधर देखिए हिटलर का राइजिंग बताया है आपको, 1889 में उसकी जन्म हुई, ऑस्ट्रिया में जन्म हुई, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में एज अ मैसेंजर के तौर पर था, ये ढेर सारा वर्क कर रहा था। फिर ये बहुत सारे पॉलिटिकल, एक जो पॉलिटिकल पार्टी है उसको ज्वाइन करता है, ढेर सारे प्रोपेगेंडा चलाए जाते हैं, इलेक्शन में पार्टिसिपेट करता है, इलेक्शन जीतता है, क्योंकि ये बहुत अच्छा, अ, स्पीकर था, पैशनेट था अपने Germany को लेकर के, तो बहुत ज़्यादा हेवली तरीके से लोग जो हैं इसकी मदद करने के लिए आगे आते हैं, ठीक है। अब मैं बहुत तेज़ बोल रहा हूँ, <laughs> ठीक है, बहुत जल्दी जल्दी बोल रहा हूँ, रीज़न यही है बहुत लंबा चैप्टर है, इसलिए बस आप सुनते रहिए एज ए स्टोरी की तरह, ठीक है। देन क्या होता है कि हिटलर को चांसलर बनाने के लिए जो प्रेसिडेंट हिंडनबर्ग थे वो उनको बुलाते हैं, लेकिन हिटलर का मेन टारगेट क्या होता है कि डेमोक्रेसी को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर देना, ठीक है। देन वो फायर ऑफ डिक्रे लॉन्च करता है, सारा का सारा पावर हिटलर के पास वापस आ जाता है। उसने बहुत सारे सीक्रेट सोसाइटी बनाता है ताकि कोई भी जो भी उस हिटलर के अगेंस्ट है वो उसको पकड़े और जेल भेज दे, डिटेन कर दे, गैस चैम्बर भेज दे, ठीक है। उसके बाद हिटलर क्या करता है, इकोनॉमिक स्टेटस को बेटर करने के लिए काम करता है, यानी कि रिकंस्ट्रक्शन। अब रिकंस्ट्रक्शन में क्या होता है कि रिकंस्ट्रक्ट कैसे कर से कैसे करे इकोनॉमिक स्पेस में इन, जो Germany की इकोनॉमी है उसको बेटर करे, ठीक है। तो वो किसको लेके आता है, वो लेके आता है हेल्मर सैट को। और हेल्मर सैट कौन थे, इकोनॉमिस्ट थे। उन्होंने बहुत सारा पब्लिक ट्रांसपोर्ट वगैरह सब लॉन्च करते हैं, वो जो वॉक्स वैगन है उसको लॉन्च करते हैं जिसको पब्लिक कार भी बोला जाता है, ठीक है। वर्क क्रिएशन प्रोग्राम, वो गवर्नमेंट वर्क क्रिएशन प्रोग्राम वो लॉन्च करते हैं, जिसके थ्रू गवर्नमेंट जो है वो ढेर सारे जॉब्स अपॉर्चुनिटी लोगों को देती है, ठीक है। अब रिकंस्ट्रक्शन के बाद क्या होता है, रिकंस्ट्रक्शन के बाद हिटलर जो है वो ढेर सारे से Germany में आती है, ठीक है। अब Germany क्या करता है कि Germany एक पैक्ट साइन करता है जिसको ट्रिपेटाइट पैक्ट बोला गया है, जिसमें Germany, जापान और इटली इन तीनों के बीच में ये साइन होती है 1940 में।
ठीक है, अब इसके थ्रू हिटलर जो होता है वो अपने आप को इंटरनेशनल पावर बनाना चाहता है। ठीक है, अब वो यूएसए पर वॉर डिक्लेयर करता है, जिसको हिस्टोरिकल ब्लंडर बोला गया। उधर जापान जो है वो पगलू की तरह यूएसए पर बॉम्बिंग करता है। यूएसए जो सेकेंड वर्ल्ड वार में पार्टिसिपेट नहीं कर रही थी उसको पार्टिसिपेट करना पड़ता है। 1945 में आप सबको मालूम है नागासाकी और हिरोशिमा पर बॉम्बिंग करता है यूएसए, और जिसके कारण first world second world war वहाँ पर समाप्त होती है। नाजी वर्ल्ड व्यू आइए थर्ड सेक्शन आपका। नाजी आइडियोलॉजी जो थी वो बताया जाता है कि चार्ल्स डार्विन और हर्बर्ट स्पेंसर के थ्योरी को वाइड स्प्रेड करने का एक डिफरेंट वे में वाइड स्प्रेड किया गया। ठीक है, उसके बाद एक थ्योरी है आपका लेबन्सराम, जो कि लेबन्सराम को लिविंग स्पेस के तौर पर यानी कि दूसरे टेरिटरीज को जीत करके अपने टेरिटरीज में मिला लेने को लेबन्सराम के नाम से जाना गया। अब रेशियल स्टेट, ज़्यादातर जो लोग थे नाजी के जो फॉलोअर्स थे उनका मानना था कि अनडिज़ायरेबल पीपल जो हैं वो ज्यूज, पॉलिश, रशियन सबको अनडिज़ायरेबल बताया गया। और डिज़ायरेबल कौन थे? तो सिर्फ नॉर्डिक आर्यंस जो थे वो डिज़ायरेबल थे। इट मीन्स नाजी लोग सोसाइटी में रहने लायक थे, यानी कि डिज़ायरेबल थे। और जो ज्यूज लोग हैं, पॉलिश हैं, जिप्सीज हैं, वो सोसाइटी में रहने लायक नहीं है, उनका यही मानना था। और ये नफ़रत जो थी वो रिलीजियस कंटेस्ट में भी बताया गया, क्योंकि नाजीज लोगों का ये मानना था कि जो जीसस क्राइस्ट हैं उनका डेथ किसके कारण हुआ है, तो यही ज्यूस लोगों के कारण हुआ है। उसके बाद है 3.2 रेशियल यूटोपिया। इसमें रेशियल एक्सपर्ट को लॉन्च किया गया है, ठीक है, दिखाया गया, बताया गया। अब रेशियल एक्सपर्ट क्या करता है, वो बच्चों को एनालाइज करता है और पोलैंड के जब एरिया को कैप्चर करती है जर्मनी, तो वो रेशियल एक्सपर्ट्स वहाँ जाता है और बच्चों को आइडेंटिफाई करता है। जो बच्चे नॉर्डिक आर्यन की तरह होते हैं उनको आर्यन फैमिली यानी जर्मन में, जर्मनी में आर्यन फैमिलीज को दे दिया जाता है, उनको बड़े करने के लिए, पाल पोस कर बड़े करने के लिए। और जो बच्चे वैसे नहीं होते हैं या फिर वैसे लोग जो नॉर्डिक आर्यन नहीं हैं उनको गैस चैम्बर में भेज दिया जाता है या मार दिया जाता है। ठीक है, पॉलिश लोगों के लिए जो एक प्लेस बताया गया है वो प्लेस बताया गया है आपको जनरल गवर्नमेंट। ज्यूस लोगों को एक प्लेस बताया गया जिसको घैटोज बोला गया। ठीक है, चलिए उसके बाद आता है आपका स्टेप टू डेथ, एक बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा। एक्सिक्यूशन क्या क्या ज्यूस लोग नहीं कर सकते थे, गैटोजाइजेशन किस प्लेस पर ज्यूस लोग रहा करते थे। अब है यूथ ऑफ नाजी जर्मनी। अब हिटलर का मानना ये था कि अगर सोसाइटी को इस्टेब्लिश करना है, नाजी आइडियोलॉजी को वाइड स्प्रेड करना है, तो उनको कहाँ से देखना होगा, छोटे बच्चों से। इस वजह से वो क्या करता है, टेन ईयर्स के जैसे ही बच्चे होते हैं वो जंक वर्क ज्वाइन करते हैं। फोर्टीन ईयर्स के बाद फोर्टीन ईयर्स के बाद देखें तो वो लोग नाजी यूथ ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करते हैं। एटीन ईयर्स के होते होते या तो वो आर्म फोर्सेस में सर्व करते हैं या नाजी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी नाजी ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करते हैं। ठीक है, इस तरह से जो Nazi Germany था उसको आगे बढ़ाते हैं। नाजी कल्ट ऑफ मदरहुड, इसमें बताया गया है कि मदर्स को स्पेशल ट्रीटमेंट भी दिया जाता था और उनको पनिशमेंट भी दिया जाता था। अगर वैसी मदर्स जो नाजी बच्चों को यानी कि आर्यंस बच्चों को जन्म देती हैं उनको अवार्ड दिया जाता, ठीक है, और जो नाजी बच्चों को जन्म नहीं देती हैं उनको पनिशमेंट दिया जाता। अवार्ड के तौर पर अगर उनके चार बच्चों ने उन्हें जन्म दिया है तो वो ब्रॉन्ज क्रॉस उनको मिलता था, छः बच्चों में सिल्वर और आठ बच्चों में गोल्ड क्रॉस उनको मिलता था। और बहुत सारा कंसेशन मिलता था डिफरेंट चीज़ों पर, like train fares, college fees, education fees, ये सब पर, ग्रॉसरीज ऑफ हॉस्पिटल जो कॉस्ट आते थे उन सब पर कंसेशन मिलता था। पनिशमेंट क्या मिलता था कि अगर वो ज्यूज़ के बच्चों को अगर जन्म दे रहे हैं या फिर पॉलिश के बच्चों को जन्म दे रहे हैं तो उनको उनके बाल जो है वो ब्रेड कर दिए, सेव कर दिए जाते, मुंह पर कालिक पोती जाती और ऑल ऑल ओवर सोसाइटी में उनको, सिटी में उनको ट्रैवल किया जाता था। तो बहुत बुरा हालत हो जाता था, ठीक है। उसके बाद आता है द art art of propaganda. तो कभी भी नाजीज लोगों ने ऑफिशियल तौर पर किल या मर्डर वर्ड का यूज़ नहीं किया। स्पेशल ट्रीटमेंट, ठीक है, स्पेशल ट्रीटमेंट हो गया आपका, final solution, selection, disidentification, euthanasia, इन सब वर्ड का इस्तेमाल किया ताकि जो बाहर की मीडिया है वो इसको कभी भी ना समझ पाए, ना देख पाए, ना रोक पाए। और फिफ्थ सेक्शन अभी अभी मैंने आपको बताया भी है कि किस तरह से लोग वहाँ पर सोचते थे, ऑर्डिनरी पीपल की थिंकिंग क्या थी। सो that's all, quick revision के साथ। I hope so आपको ये चैप्टर बहुत अच्छी लगी होगी। हम लोग अगला चैप्टर लेके जल्दी हाजिर होंगे, तब तक के लिए thank you. Description में बिल्कुल जाकर चेक कीजिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है, तब और एग्जामिनेशन के लिए all the best. Thank you, bye bye.